दोस्तों तीस्वे टेस्ट में सर्फराज और जयस्वाल के बीच मैदान पर गहमा गहमी भी देखने को मिली। डेब्यू मैच में सर्फराज खान ने अपने पार्टन यशस्वी पर दादागिरी दिखाते हुए देखे गए। उनका ये विक्षन सोशल मीडिया पर वायरल हो गया। बता देखी भारतिय कप्तान रोहित शर्मा ड्रिंक ब्रेक दोरान मैसेज पहुँचाया कि जयस्वाल अपना दोहराज शतक और सर्फराज अपनी 50 तेजी से पूरा कर ले। जिसके बाद दोनों खिलाडियों में होर सी लग गई कि दोहराज शतक और हाफ सेंचुरी कौन पहले पूरी करता है। इस दोरान दोनों खिलाडियों ने स्ट्राइक अपने पास रखने का मन बना लिया। तभी सर्फराज खान अपने अर्धर शतक से सिर्फ दो रन दूर थे और उन्होंने रेहान के ओवर में हलके हातों से कवर के बिच से गेंट को पुश कर दिया। इस दोरान दोनों खिलाडियों ने सिंगल आसानी से लिया। लेकिन देंट को पकड़ने के लिए इंग्लिश फिल्डर को लंबी दोर लगानी पड़ी। जिसकी वजह से उसरे एंट से जयसवाल ने मना कर दिया। फिर क्या सरफराज और ड्रेसिंग रूम में बैठे रोहित शर्मा यशस्वी पर बुरी तरह से भालग गए। उन्होंने आकरामत तेवर दिखाते हुए इशारों ही इशारों में कहा कि तुम भागे क्यों नहीं। और उन्हें लाइब मैच में ही खरी खोटी सुना दी और इस वक्त रोहित काफी गुस्से में भी दिखाई दिये।